राम राम, वाटसिप पे एक बहुती सुन्दर संदेश आया, इस संदेश आपके साथ साजा कर लेए हूँ, यह संदेश है अंतर का, कुछ भी कर लीजिए, अंतर तो रही जाता है, जैसे बच्पन में हम लोग जब ट्रेन की यातरा करते थे, तो देखते थे कि मां साथ में ह खाना बना कर रख लेती है, रास्ते में हम देखते थे कि ट्रेन में कुछ अमीर लोग ट्रेन की कैंटीन से खाना ओडर करते हैं, हम पिताजी से पूछते थे कि हम यह खाना क्यों नहीं खा सकते, पिताजी समझाते, मिटा यह खाना बहुत महंगा है, हम लोग नहीं मंगा स और आज जब हम देखते हैं कि हम भी वो खाना मंगा कर खा सकते हैं तब वो अमीर लोग अपने घर से खाना लेकर आते हैं सेहत की खातिर आखिर अंतर तो रही गया बच्पन में हम लोग हमेशा सूती कपड़े पहनते थे और देखते थी कि हमारे कुछ अमीर दोस्त टेरेलि पेहने का लेकिन पिदा जी कहते कि वह कपड़े बहुत महेंगे हैं हम नहीं खरीच सकते और आज हम खरीकों 2 पैहन पेहन थे की görते हैं तो सूती कपड़े बहुत महँगे हो गये हैं और अमीर लोग सूती कपड़े पहनते लिए फ़क्त रही गया अंतर तो रही बच्पन में अगर कोई कपड़ा फट जाता था तो मां उसे बड़े सलीके से सिल देती थी या फिर पिता जी लॉंडरी से रफू गरवा लाते थे और हम उसे खुशी-खुशी पहनते थे पस फर्क यही था कि हम उस रफू वाले हिस्से को छुपा-छुपा कर पहनते थे ल जब हम छोटे थे तो साइकल बड़ी मुश्किल से खरीदी थी और वो अमीर लोग स्कूटर पर स्कूल कॉलेज जाते थे जब हमने स्कूटर ले ली तो उन्होंने कार ले ली जब हमने भी कार ले ली तो उन्होंने बड़ी कार ले ली अब हम भी बड़ी कार लेने लायक ह तो वो अमीर लोग साइकल चलाने लगे हैं। अन्तर तो अब भी रही गया। बच्पन में मा, अक्थे जो आर कि रोटी बना लेती थी। और अमीर लोग हमेशा गेहों की रोटी टीफिन में लाते थी। अम भी मा को कहते मा रोल गेहों की रोटी बनाए करो न। लेकिन मा कहती गेहू महंगा है और आज हम गेहू की रोटी खा सकते हैं और वही अमीर लोग सेहत की ख्वातिर जुआर और बाजरे की रोटी खा रहे हैं अंतर तो फिर भी रह जाना कभी भी दो वेक्ति और परिस्तितियां एक जैसी नहीं हो सकती इसलिए जो है जैसा है उसमें खुश रहना सीखें कहीं ऐसा नहों कि इस अंतर को पाटने में दुसरों की तुलना करने में आप अपना वर्तमान भी खोदें और अपना भविश्य भी खोदें अंतर तो सतत है, सनातन है और अंतर सर्वदा रहेगा इसलिए जो है उसी में खुश रहना सिखें क्योंकि खुश है